हेलो दोस्तों, मैंने Salaar मूवी देखी और Salaar मूवी देखने के बाद ये मूवी मुझे कैसी लगी दोस्तों, इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों Salaar मूवी जो है एक अलग यूनिवर्स बनाया गया है Prashant Neel ने, यानी कि जो लोग को KGF को इसको कंपेयर करना चाहता है तो मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, KGF एक अलग यूनिवर्स है, उसकी कहानी अलग है और Salaar की कहानी अलग है। दोस्तों इस मूवी को देखने के बाद मुझे यही पता चला कि ये मूवी जो है बहुत बड़ा एक Khansaar एम्पायर के ऊपर बनी है, एक फिक्शनल स्टोरी बनाया गया है Khansaar जैसा एक बहुत बड़ा साम्राज्य, और इसके अंदर जो है यानी कि फैमिली मेम्बर्स भी है और कुछ अपोजिशन वाले भी है, ये सब मिलकर यानी कि इस गद्दी को हासिल करना चाहते हैं, इस Khansaar का राजा बनना चाहते हैं। राजा मन्नार जो रहता है यानी कि जगपति बाबू, इसकी कुर्सी को हटाकर किसी और एक आदमी को यहाँ पर राजा बनना रहता है और इसी के लिए ये लोग लड़ते झगड़ते हैं, मारते हैं। और यहाँ पर जो दोनों दोस्त रहते हैं यानी कि वर्धा और देवा, वर्धा का रोल कर रहा है यानी कि पृथ्वीराज सुकुमारन और देवा का रोल कर रहा है Prabhas. अब ये दोनों जिगरी दोस्त रहते हैं और अचानक ये लोग कट्टर दुश्मन कैसे बन जाते हैं ये हमको फिल्म के सेकेंड पार्ट में देखने को मिलेगा। और इस कहानी में यही चीज़ बताया गया है, जो अपने होते हैं यही कैसे अंदर से यानी कि पीछे से अपनी पीठ के पीछे वार करते हैं, ये इस फिल्म में हमको ऐसा बताया गया है। इसके अंदर जो सिनेमेटोग्राफी किया है वो बढ़िया तरीके से किया है, क्योंकि एक जॉनरा के हिसाब से इन्होंने ब्लैक टोन रखा है दोस्तों। चाहिए तो वो लोग कलरफुल टोन रख सकते थे, बट उन्होंने उस तरह से उस यूनिवर्स को क्रिएट किया, इसके लिए ब्लैक टोन दिखता है, ठीक है। और इसका अगर Music की बात करें तो दोस्तों मैं आपको फ्रैंकली बताता हूँ कि KGF की तरह इसका Music दमदार नहीं है। हाँ, लाउड बहुत है Music, एकदम बहुत लाउड है Music में, और इस Music का जो एलिमेंट्स और इंस्ट्रूमेंट जो यूज किया है ये यूनिक है, यानी कि KGF की तरह से इसका एक जो अलग Music बना है ये बढ़िया तरीके से बना है, बट बहुत लाउड है। और जैसे आपको बता दूं दोस्तों, KGF में जो Music बजता है हर जगह पे, हर विलेन के लिए एक इंट्रो सीन जब होता है तभी Music अलग-अलग बजता है, तो उसके लिए वो Music और प्लस उसका जो KGF के जो गाने हैं सलाम रॉकी भाई, इस तरह से ये गाने बहुत फेमस थे, लोगों के पसंद आते थे, इसलिए KGF लोगों को ज़्यादा पसंद आई थी। अब मैं आपको बता दूं ये मूवी में सॉन्ग्स इतने अच्छे नहीं हैं फ्रैंकली स्पीकिंग दोस्तों, और इसका जो एडिटिंग है वो अच्छा किया है, यानी कि जहाँ पे स्लो मोशन की ज़रूरत होती है पर कुछ ज़्यादा ही दोस्तों इसमें स्लो मोशन डाल दिया है। हाँ, बस बाकी का जो फाइट सीन में जो फास्ट कटिंग होती है वो बहुत बढ़िया तरीके से कटिंग किया है। और इसमें जो प्रोडक्शन डिज़ाइन है दोस्तों, एक नंबर प्रोडक्शन डिज़ाइन है, और जो इसका वीएफएक्स है बहुत बढ़िया तरीके से किया है, जो आपको कहीं पे लगेगा नहीं कि क्रोमा किया है या वीएफएक्स है, वो ऐसा लगेगा कि आपको पूरा रियल में Khansaar जो है बहुत बड़ा साम्राज्य एकदम ओरिजिनल में शूट किया है वैसा दिखता है।
फिल्म का जो फर्स्ट हाफ होता है वहाँ पे आपको Prabhas का जो क्या कैरेक्टर है उसके वजह से लोग क्यों इतना डर रहे हैं वो आपको फिल्म के इंटरवल में पता इंटरवल में पता चलता है। और इंटरवल के बाद दोस्तों कहानी जो है आपको फ्लैशबैक में जाती है और Khansaar की कहानी, जो दोनों दोस्त कैसे वो लोग एक साथ में आए और कैसे पृथ्वीराज को वो आकर बचाता है उस Khansaar में, कैसे उसकी बेइज्जती पृथ्वीराज की होती है और किस वजह से होती है वो आपको फिल्म में देखने के बाद पता चलता है। और वो कहाँ वहाँ पर आकर क्या-क्या ऐसा करता है और उसके दोस्त के लिए वो क्या-क्या जो जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया रहता है उसको वो कैसे कैसे पार कर कर उसके उल्लंघन करके यानी कि अपने दोस्त को वरद राजा को वो बचाता है, ये उस कहानी में हमको दिखाया गया। और फिल्म में के एंड में दोस्तों आपको बता दूं एक ऐसा सस्पेंस इन्होंने रखा है, यानी कि ये जो देवा है यानी कि Prabhas, ये कौन है और इससे लोग इतना क्यों डर रहे हैं, इसकी क्या वजह है, ये बहुत बड़ी वजह है दोस्तों। मैं आपको बताता हूँ, ये जो कहानी का जो मेन पार्ट है ये तीन स्टैचू के ऊपर ही है दोस्तों। ये Khansaar की कहानी, एक जो स्टैचू है ये वुल्फ का है और जो मिडल वाला जो स्टैचू है ये है आपका बुल का है और ये जो स्टैचू है वो ईगल का है। अब इन तीनों जो स्टैचू के ऊपर ही इनका एम्पायर बना है और इन तीनों के राजा रहते हैं और इन तीनों राजा के बीच में जो है जो बुल वाला है ये बहुत बड़ा कहानी है इसके अंदर, इसके पीछे छुपा हुआ है, ये आपको फिल्म देखने के बाद पता चलेगी। और मैं आपको दोस्तों बता दूं, KGF और Salaar इन दोनों में से बेहतर मूवी कौन सी है, तो मैं आपको बता दूं KGF बेहतर है, बेस्ट है, वो अपने जॉनरा, अपने यूनिवर्स और अपने स्टोरी के हिसाब से उसको मैं अच्छा कहूँगा। वो मैंने देखा था, मुझे वो मूवी अच्छी लगी थी। अब मैं इस Salaar मूवी को भी ये कहूँगा, ये अपना जॉनरा है, अपना यूनिवर्स है Khansaar वाला, और इसके अंदर की पॉलिटिक्स अलग लेवल की है, तो ये मूवी इस तरीके से बेटर है। तो अब दोनों को मैं कंपेयर करके अप डाउन नहीं करूँगा, बस यही कहूँगा कि Prashant Neel ने जो KGF में डायरेक्शन किया था और उसका जो जो तरीके से उन्होंने एम्पायर को बताया था, उससे इसने एक ऊपर लेवल तक यानी कि Salaar को इसने बनाया है। ऐसा नहीं बोल सकते कि जो डायरेक्टर छोटे लेवल से स्टार्ट करके, यानी कि उसकी पहली मूवी उग्रम और उसके बाद दूसरी मूवी उसकी KGF और इसके बाद उनकी ये तीसरी मूवी है यानी कि Salaar. तो डायरेक्टर इतनी अच्छी तरीके से फिल्म को बनाया और इतने सारे आर्टिस्ट, इतने सारे कैरेक्टर को दोस्तों कंट्रोल करना और आपको प्रेजेंट करना सबके डायरेक्टर के बस की बात नहीं है। और मैं इसको मानता हूँ कि Prashant Neel ने बहुत अच्छी तरीके से इसको फिल्म को बनाया है। अब दोस्तों ये फिल्म कैसी है क्या नहीं है आपको देखना है तो आप जाकर थिएटर में देख सकते हो। मैं इतना ही कहूँगा कि ये फिल्म मुझे बहुत पसंद आई और मुझे ये फिल्म अच्छी लगी। तो दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा तो लाइक कीजिए, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ अगले एक अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।